प्रिक्ष करता है किस बस्तु का त्या करके मनुस्धनी हो जाता है इक्षा का त्या करके इक्षा का त्या करके मालो हम पहले दर रहे हैं और मेरी इच्षा हो कि अब बूलो दो चले अस्ताफियों से चले तो मेरी मन की सम्ति कभी नहीं मिलेगी उसको वही पर जादे अपनी इच्षा को वही पर जो है नस्ट कर दे कि नहीं हम इस लाइक हो जाएंगे अपने कर्मों के बज़ूलत तो हमको जरूर बस जिटे जिए फिर यह सबस्कारता है को विपनु से सच्चे अर्थों में स्टिस्ट कैसे बनता है जर्म से अच्छे आच्ष्ण से यांट जन्द से और यान से कोई अच्छा अच्छा नहीं बनता आचरन से हम बीए में करने यह हो डबलने प्यस्टी करने हमारा आचरन नहीं नहीं हो तो आचरन ही सबसे महान है यक्स के इस सवाल का विजवाब मिल जाता है फिर यक्स सवाल करता है संसार का सबसे बड़ा आचर्ज जया है संसार किसे में सबसे बड़ा आचर्ज है रोज हजारों लादों लोगों को मौत के मुख में जाने और फिर लोगों को मौत से डर्ना यहीं दुनिया का सबसे बड़ा आचर्ज हरा आपनी जानता है मेरे ये पिल्मावत होगी अहरा आपी रामता है कि मेरे साथ मेरा धर्म ही जाएगा लेकिन फिर भी जो है लोग अपस लालत अपस लोगा धर्म करते है यही दुनिया का सबसे बड़ा अप्चाश्च इस परकार यक्ष ने और भी कई प्रस्टे पूछे ज़िस्ति ने उन सब के कुछ दिमता को बत्र दी अंद में यक्ष ने विर्शी चे कहा ज़िस्ति मेरे भाईयों में से किसे को पुनटिवित कर सकता हूँ बोलो तुम अपने किस भाई को कुण видео कई पुनटिवित कराना चाहते हैं इस तरसे बहुतों सवाल तो है यक्ष ने उधिर्शित से किया और विजिश्टिर महराज सबी प्रुष्णों का चकुसर उतर दी है विजिश्टिर के उतर से यक्ष महराज बहुत कुछी और उन्हें ने कहा विजिश्टिर तुम अपने चारों भाईयों में से एक को पुनह जिवित कराना चाहते हूं जिसे तुम कहोगे मैं उसे ही जिवित कर दूँगा विजिश्टिर के उतर को सुनकर विजिश्टि थोड़ी बेश सोचते रहे फिर विजिश्टिर विजिश्टिर तुम भीम और अर्दों के बजाएं लपुड को क्यों जिवित कराना चाहते हूं मैंने तो तुना है कि असीमभलसाले भीम तुम्हे से माधित किया है और तुम उस पर अर्दुन को क्यों जिवित नहीं कराना चाहते हैं जिसके बांग तुम्हें हर खर्दे से बचा सकते हैं मुझे बताओ कि तुमने इन दोनों में तुल्ला में नपूल को क्यों तो जब यह काते हैं तो अब वह काते हैं कि मेरे जदिया जिवित करना ही ताहते हैं या तो चारो भाजू को जिवित कर देजिए और नहीं तो एक को जिवित करना चाहते हैं तो नकूल को जीवित कर दिए जब नकूल की बात आती है तो यक्स जो है अस्तन पर जाता है सकीत हो जाता है और फित्र है जिस्तर से पूछता है भीम तुभरा चगाव खाती है बलसाली है अर्दू अपने बाओं से हर आनेवाली खत्रा से आपको बचाता है फिर भी तुम भीम और अर्दू का जीवत का दान नहीं मागा क्यों? विजिस्तर महराग यक्स को बताते या तुमकर विजिस्तर में कहा यक्स मनुज़ की रक्षा घर्म करता है भीम और अर्दून नहीं यदि धर्म का त्याक कर दिया गया तो ऐसे मनुष्र को कोई नहीं बचा पायेगा कुंती और मादरी मेरे पिता की दो पत्मियाद कुंती का एक पुत्र मैं जीवित अवा न्याय की मानुश कि मेरी दूसरी मा मात्री का वे एक पुद्र जिवित रहे। इसलिए मैं आपसे प्रास्ना कर रहा हूं कि नपूर को पुना जिवित कर दिया जाए। कि जिष्ठिके की निवक्षुता विमनदारी को देकर रायक्ष बहुत पुसान होा कि उधिष्ठिके सबी भाईयों को पूना जिवित कर देगा। जब यक्ष ने कहा कि भीम और और दूम को क्यों नहीं पुना जिवित कराते हूं, तो जिस्पिर माराज करते हैं, कि दांते हैं, मेरे पिता की दो पत्नियां थी, कुंति और मात्री, मात्री के दगूल, ऐसे आप यहीं पुत्र को जिवित करना जालते हैं, तो पुंति का पुत्र तो मैं जिवित हूं, और मात्री का भी एक पुत्र जिवित होगा, यहीं न्याई तो करती हैं, जब यह बात को यक्ष सुनता है, तो कहता है, कि हे इस्टिर, मैं आपके धर्म उचित बातों को सुनकर बहुत प्रसंद हूं, जाओ, मैं पुना से तुम्हारे चार्यों भाल्यों को जिवित कर देता हूं, और लक्ष चारों भाईयों को जिवित कर देता है, बच्चों, इस पाठ का प्रसंद्र, कल हम देदेंगे, अब इस पाठ को आपको प्रिध्याम से पढ़िएगा, थैंक्स, धन्यवाद,